ये देखिए साथियों, एक दूसरे एंगल से जो बाहर की तरफ़ से दिखाई देता है, वो मैं आपके लिए ये वीडियो बना रही हूँ। देख रहे हैं? कितना खूबसूरत लग रहा है और यही अगर ग्राउंड फ्लोर में होता तो हर कोई इसकी खूबसूरती को देखता। ऊपर की तरफ़ किसी की नज़र जाती ही नहीं है। <laughs> और हम खुश होते हैं देख करके, क्योंकि ये हमारी मेहनत का फल है। और कमल कहते रहते हैं ना, क्या बोलते हो? अथक प्रयासों से। तो ये अथक प्रयासों से देखिए इतना फूल खिला हुआ है। देखिए, देख रहे बहुत बहुत ही खूबसूरत, अति सुंदर, जिसे हम कहेंगे अति सुंदर।
अक्टूबर महीने का अंत हो गया और अब नवंबर महीने की शुरुआत हो रही है। पंद्रह तारीख तक जो हमारे गार्डन की खूबसूरती है ना, वो शबाब पे रहती है। एक एक पत्तियाँ हरी हरी आपको दिखाई देंगी। बहुत सारे फूल खिलते हैं जो समर सीज़न के होते हैं और जब संधि रूप में ये मौसम आता है, गर्मी जा रही होती है, सर्दी आ रही होती है, इस वक्त में बहुत सारे फूल जो है खिलते हैं, अपनी पूरी ताकत पौधे लगा देते हैं और वही खूबसूरती अभी हमारे गार्डन में चल रही है। पर जो पत्ते बहुत बड़े बड़े हो गए, वृक्ष के समान हो गए हैं, उनमें से कुछ कटिंग शटिंग करके आसपास के पौधों में लगाना था, उन्हें मल्टीप्लाई करना था। तो आज मैं आ गई अपने terrace garden में सुबह सुबह और मैंने बहुत सारे पत्तों की कटाई छटाई की। यहाँ पे तुलसी का पौधा आपको दिख रहा है, जो तुलसी के पौधे के बीज गिर के बहुत सारे आसपास के पौधे को उन्होंने आ, समेट लिया है। ये सिंगोनियम का प्लांट था जो इतनी बुरी तरीके से फैल गया है, पूरी इसकी लताएँ जो हमारे बुद्ध की प्रतिमा है उसमें भी फैली हुई थी, वहाँ से कुछ रूट्स के साथ मैंने प्लांट निकाला, ये देखिए, और इसे लाके मैंने यहाँ पानी में लगा दिया, जो अपने आप में बहुत ही खूबसूरत है। ये बहुत ही खूबसूरत ये वाली बेल यहाँ पे बनी हुई थी, आपने पिछले मेरे कुछ वीडियोस में देखा होगा, और अब कुछ ही दिनों में ये और भी अच्छे से फैल जाएगा। इसके अलावा मैंने एक जगह इकट्ठा किया जितने भी मेरे कैक्टस थे या अगावे की बहुत सारी वैरायटी है। ये अगावे की वैरायटी है, इसका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, लेकिन देखिए इसे मैंने लगाया था मार्च महीने में और छोटे-छोटे बेबीज़ आप देख रहे हैं कि आसपास में कितने सारे निकल गए हैं। देखिए ये एक छोटा बेबी निकल आया है इसमें से और दूसरी तरफ भी एक बेबी निकला हुआ है और इसके सराउंडिंग में इस तरह से छोटे-छोटे बेबीज़ निकले हुए हैं। अभी इसको मैंने सेपरेट नहीं किया है, मल्टीप्लाई नहीं किया है, थोड़ा सा और ये बड़ा हो जाए तब इसे मैं अलग-अलग करूँगी। इस तरह से जितने भी इस तरह के हर्वथिया, कैक्टस, बनी कैक्टस ये भी एक देखिए अगावे की ही वैरायटी है। ये बनी कैक्टस का एक अलग वैरायटी है जिसमें ज़्यादा जो है रुई जैसा कुछ होता है और जो मेरे पास पहले बनी कैक्टस है वो एक अलग तरीके का है। ये देखिए लेपर्ड तरह का ये बहुत ही सुंदर सा है और ये बनी कैक्टस <laughs> मेरा बीच में जो रखा है वो सब अलग अलग वैरायटी के आप देख रहे हैं। और ये सारे मार्च महीने में आ, मैंने एक वीडियो बनाया था जो गिफ्टेड मेरे ये सारे प्लांट्स थे। मेरे बड़े भाई ने लखनऊ जब मैं गई थी तो उन्होंने मुझे गिफ्ट किया था। छोटे छोटे बच्चे उन्होंने निकाल के दिए थे और सब मैंने आके लगाया था। देखिए इसमें भी एक बेबी निकला, एक नहीं इसमें देख रहे हैं मल्टीपल बेबीज़ को इन्होंने जन्म दिया है इस एक पौधे ने। तो इसे थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा तो इसे मैं सेपरेट करूँगी। इस तरह से मैंने एक बिल्कुल जो मेरा रैक था उस रैक पे मैंने ये सारे कैक्टस और अगावे के वैरायटी और जितने भी प्लांट्स थे ऐसे कांटे वाले थे सब एक जगह मैंने रखा है जो बहुत ही देखने में खूबसूरत लग रहा है। देखिए इस वाले में भी कितने सारे बेबीज़ निकले हुए हैं। अगर आप सब में से अलग अलग सेपरेट नाम किसी को पता होगा तो ज़रूर मुझे लिख के बताइएगा आप सब कि क्या नाम है किसका। ये कैक्टस देख रहे हैं, ये हैंगिंग प्लांटर में जो छोटी छोटी लरियां हैं वो बहुत खूबसूरत लगती हैं, पर यहाँ पे मैंने सारा इकट्ठा अभी करके रखा है। प्लांट्स इतने ज़्यादा हैं कि <laughs> मैं उसे कितना भी अलग अलग करके रखने की कोशिश करती हूँ वो मल्टीप्लाई होते जा रहे हैं। ये एक ज़ोरा का प्लांट है, आप बिलीव करेंगे ये बिल्कुल डंडी सूखी सी इसकी रह गई थी, पर इसकी मैंने इतनी सेवा की, इतनी सेवा की कि अब इसमें देखिए कि फूल खिलने के लायक ये तैयार हो चुका है। पिछले जुलाई में जाके मेरा कंस्ट्रक्शन पूरा हुआ था और जुलाई के बाद इसमें धीरे धीरे फिर से पत्तियां आने लगी। ये देख रहे हैं ऐसी सूखी हुई टहनी सिर्फ बच गई थी। इसी प्लांटर में मैंने नीचे ये सौंफ लगा दिया था, जो मेरे किचन का ख़राब सा सौंफ था वो देखिए निकल आया। और एक्सोरा को देखिए कि हर एक टिप पे ना फूल की कलियां ऐसे बनी हुई हैं खूबसूरत, और बहुत सारे फूल एकाएक प्रस्फुटित हो जाएंगे जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगा। देखिए एक एक टिप आपको मैंने बहुत क्लोज़अप दिखाया। और अब ये जो सौंफ का प्लांट था ये भी धीरे धीरे मैच्योर होता चला जा रहा है। घर में वो चीज़ें जो हम कभी सोचते हैं कि इसमें कीड़े लग गए हैं इन्हें फेंक दें, तो मैंने बस इतना ही किया था कि वो सौंफ ख़राब हो गया था, बहुत दिनों से डब्बे में कहीं पीछे दब गया था जो हमें दिख ही नहीं रहा था, तो मैंने फेंकने के बजाय उसे लाके इस पॉट के अंदर डाल दिया। और जितने पॉट में मैंने डाला सारे पॉट्स में आ, ये सौंफ के प्लांट निकल आए हैं और इसमें अब जगह जगह पे फूल बनने लग गए हैं जिससे कि फल भी आ जाएंगे।
ये एक एस्पैरेगस का प्लांट है और इस एस्पैरेगस के प्लांट में भी देखिए कि कितना खूबसूरत सा ये क्लोज़अप आपको मैं दिखा रही हूँ। इतना सुंदर इसमें फूल खिला हुआ है। मैं इसके बारे में अलग से एक वीडियो आप सबके लिए ज़रूर बनाऊंगी कि किस तरीके से ऑल अबाउट एस्पैरेगस प्लांट कितनी वैरायटी होती है और इसे किस तरह से हम लगा सकते हैं। अभी सिर्फ फूलों का दर्शन आप कर लीजिए जो इतनी खूबसूरती बिखेर रहे हैं। कभी सोचा नहीं था कि इसके फूल जब क्लोज जाके हम देखेंगे तो इतने प्यारे से हमें ये फूल लगने वाले हैं। आप सबको भी खूबसूरत लग रहा होगा और आपके पास भी। ये कोलियस का हमारा प्लांट है। एक प्लांट मैंने ख़रीदा था, ये थर्टी रुपीज़ का ख़रीदा था। अभी इसे कमल ने हर एक एक टिप को तोड़ तोड़ के और कम से कम आठ दस गमलों में लगा दिया है और सारे लग गए हैं। कोलियस की छोटी छोटी कटिंग आप लगा सकते हैं जो बहुत जल्दी मल्टीप्लाई हो जाते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। देखिए वहाँ दिखाया एक इस छोटे से प्लांटर में, इस तरह से जितने भी प्लांटर छोटे बड़े आसपास में खाली थे सब में लगा दिया है और सब में ये कोलियस के प्लांट लग गए हैं। तो अभी जब हम कटिंग वगैरह करते हैं अपने गार्डन में साफ़ सफाई करने के लिए, तो इस तरह के छोटी छोटी जो कटिंग है आप उसे पानी में चाहे तो लगा सकते हैं या मिट्टी में खाली गमले हैं उसमें लगा दीजिए। कटिंग फेंकने से तो अच्छा है, लग जाए तो वेल एंड गुड, नहीं लगता है तो भी हमारा कोई नुकसान नहीं है। ये पोए का साग आप देख रहे हैं। इस तरह से बहुत ही खूबसूरत अभी मल्टीप्लाई हो करके पूरा गार्डन जो है हमारा ना बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को भी मेरा गार्डन खूबसूरत लगा है। अगर लगा है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा, लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कीजिए। जल्दी ही आपसे एक नए किसी पौधे को लेकर के मिलेंगे और आपको दिखाएंगे। तब तक हैप्पी गार्डनिंग, नमस्कार।